वर्ट्स ओप गाईज असलाम अलेकुम तो कैसे आप लोग अमीद करता हूं सब खारिया से होंगे मैं हूँ जनेदली और आप देख रहे हैं जनेदली ओफिशल बंगलादेश फिश मार्कीट के अवाले से दुनिया की सेकिंड सबसे बड़ी फिश मार्कीट है और बंगलादेश एक्सपोर्ट में भी फिश की एक अपनी मसाल आप है और पूरी दुनिया के अंदर फिश जो है वो एक्सपोर्ट करता है और बेचता है तो आज बंगलादेश के अंदर जो फार्मिंग की जाती है फिश की वहाँ पे इनको किस तरह से तियार किया जाता है समंदर से पकड़ी होई फिश को किस तरह से बनाया जाता है और दुनिया के अंदर еक्षपोर्ट किया जाता है इसी हवाले से एक रियकशन है वीडियो का और बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट दी इस वीडियो के रियकशन देने के लिए यह क्या कर रहे हैं यह फिश को लटकाया क्यों है सुखा रहे हैं दूम में शायद आर चार आरे शागोरे धेव छा मालुका धुश तारी माजे शूटकीर महसमा हाद चलों एक्टव सुटकी पोल्ली खुरे आसी दस्तों पोडली आमद्यद्यशेर स्वामुद्रिक शूटकीर एक्टी बरो अंशवी तरी हाय एह कप्स बाजारे विशसकोरे शीते मौशू मेले कहुद्र बाजेरे नाजेरेट्टेक, महसकाली शोना दिया एक्टवत्यशो जेलार विधिन्म अंचलेर शूटकी महल मेलो जानों प्राण भीरे पाए अमतर देशेरे उपुकुली एलाकार शाद दसरीके तीन निलियोन मानूस्त प्रत्तकोब परोख्षु होँआभे एई स्वामुद्रिक मोश्या आहरोन येवं ता प्रफ्रियाज़त कोरन काजिश्शंगे जरुचे देगे जिबिके निर भाव कोने हो मतर मानूस्त की माक 자기 टिल्म एको सामुत्रिक मांच एने ता प्रोकुरीयाज़त कोरन कोरते आप लकती मोटे माथ कोटकोटा लागे प्रक्रिया जात करनेर माध्धो में शुटकी तोरी करें अभी आखो नेशेची नाजीरेट्टेक माझ घाटे आमी देखते बाची अनेक गुलो माझ धरा ट्रोलार स्वमुत्र थेके माझ धुरे एक्षा नेशेचे आदेखते बाची आर्वेक्षी तोरी अधरी आडिया छे एवं व्याप्षा इरा एई ठ्वाला गारी गुलो नियाशेचे माच नियाजेटे स्वमुत्र राई ताजा माझ गुलोई एक्षो माई शुप्च माचे परणत होबे जार नाम शुटकी काच करें शुटकी पॉलोई स्भापति एवं स्कादरन संबादोगे शुटकी पॉल्लि आपको आजाजार नारी पूरुष्च्रमी काच करें प्रती शब्ता है की पुरिमान माच आपतारा पाठन? प्रती शब्ता है की पुरिमान माच आपतारा पाठन? प्रती शब्ता है की पुरिमान माच आपतारा पाठन? तो जब सुक जाती है तो उसको आप समय लें के उसका जो जान बिल्कुल खतम हो जाती है तो उसको सुका क्यों रही है? यह शायद ऐसी मार्किट में बेची जाती है और इस तरह से मैंने तो पहली दफा ऐसी फार्मिंग देखी है कि जिसके अंदर फिश को समुंदर से पकर के ला रहे हैं और उसको बना के उसको सुखा के उसको पैकिंग करके बाहर बेजी जाती है यह क्या माच रहा है? और लोग ऐसी पका के खाती है तो पाकिसार में तो सिर्फ देखी है और पाकिस्तान के अंदर तो ऐसे बिलकुल भी नहीं हमें मिलती और ना ही इदर कोई ख्रीदने वाला क्योंके है क्योंके इदर ज्यादातर लोग जो है पाकिस्तान के दूसे इसों में फिश जो है वो ज्यादातर ताजा फिश होती है और उसको तली तो वहां पर रहने वाले कुछ बंगाली यह उती हैं जो शायद इस तरह से भी खाते हो या इस तरह से भी एक्सपॉर्ट करते हो लेकिन मुझे इसके बारे में आइडिया नहीं है जियदा तर पाकिस्तान के अंदर ताजी फिश मिलती है जिसतbij है इसको बर्फ में लगा कि आईस के लगाने के बाद उसको जिल कर दिया जाता है उसको ज्यदा देर रखा नहीं जाता और इसी तरह से आईस में लगा कि एक्सपॉर्ट कर दिया जाता है तो ये जो काम अमल किया जा रहा है तो ये क्या अमल है इसके बारे में कुछ इंफरमेशन तो नहीं है मुझे और ये पहली दफ़ा ही देख रहा हूँ वीडियो के अंदर के उसको लटका के सुखाया जाता है सुखाने के बाद उसकी पैकिंग की जाती है उसको बिलकुल जो है वो सुखा दिया जाता है जिस तरह से किसी भी चीज़ को अगर आपने स्टोर करना है तो उसको सुखा लिया जाता है तो आप उसको कभी भी इस्तमाल कर सकते हैं वो खराब नहीं होती तो इसी तरह से ये भी एक अमल हो रहा है तो इस अमल के बारे में जरा आप मुझे इंफर्मेशन जरूर कमेंट करके बताईएगा तो बहुत इंटरस्टिंग था मेरा फर्स्ट एक्सपेरियस है कि इस तरह की वीडियो देख रहा हूँ तो आपको ये वीडियो कैसे लगी है जरूर कमेंट करके हमें बताईएगा बहुत शुक्रिया